नमस्कार बच्चों, कोरोना वायरस महामारी के चलते हुए हम आपको ऑफलाइन यानी नियमित क्लासें देने में असमर्थ हैं, अतः हम आज से आपकी ऑनलाइन क्लासें वो प्रारंभ कर रहे हैं, जिसमें मैं संदीप मोदी आपको अकाउंटेंसी पढ़ाऊंगा। पहले देखो कि COMMERCE में आपके सब्जेक्ट लगते कौन कौन से हैं और कौन पढ़ाएगा, कैसे आप उसमें ऑप्शन क्या है वो देखो आप सामने। पहले देखो जो लेखा शास्त्र अकाउंटेंसी है उसमें अपने कौन कौन सी बुक लगेगी। देखो एक सबसे पहले इसमें लगती है अकाउंटेंसी यानी कि लेखा शास्त्र, बिजनेस मैनेजमेंट, व्यवसायिक प्रबंधन, कंप्यूटर, या आप इसमें कंप्यूटर के जो आपके पास ऑप्शन है इकोनॉमिक का, यानी कंप्यूटर या अर्थशास्त्र। जनरल है जो सामान्य है सबके लिए लगती है वो तो इंग्लिश और हिंदी। देखो आपके पांच बुक्स लगेगी मैम कि अकाउंट आपको लेना अनिवार्य है, वो अगर COMMERCE लेते हो तो कंपलसरी आपको लेनी लेनी पड़ेगी। बिजनेस मैनेजमेंट ये भी आपके लिए कंपलसरी है, इंग्लिश और हिंदी ये सबके लिए कंपलसरी होती है। लेकिन कंप्यूटर और इकोनॉमिक इन दोनों में से आपके पास क्या ऑप्शन है, आप चाहो तो कंप्यूटर ले सकते हो, चाहो तो इकोनॉमिक ले सकते हो। इन चारों के लिए तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। अकाउंटेंसी, बिजनेस मैनेजमेंट, इंग्लिश और हिंदी ये लेना पड़ेगा, लेकिन कंप्यूटर और इकोनॉमिक इन दोनों में से आपके पास एक ऑप्शन है, आप दोनों में जो चाहो वो ले सकते हो। अब COMMERCE कोई बच्चा ले रहा है, उसका मीन है कि वो मैन अकाउंटेंसी के लिए लेता है। क्यों लेता है? क्योंकि कंप्यूटर और इकोनॉमिक आपको ART में मिल जाएंगी, इंग्लिश हिंदी सब में लगती है। बिजनेस मैनेजमेंट थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है जो मैं ये मान लेते हैं कि ART जैसा ही है। एक बचा अकाउंटेंसी जो आपके लिए एक न्यू सब्जेक्ट है, अकाउंटेंसी या लेखांकन आपके लिए क्या है, एक न्यू सब्जेक्ट है। तो इस सब्जेक्ट के लिए मान ले कोई बच्चा अगर COMMERCE लेता है तो वो अकाउंट के लिए ही लेता है। अभी अकाउंट होती क्या है, इसको कैसे लिखते हैं, क्या करते हैं, ये सारा आपके लिए एक नई चीज़ है जिसके बारे में आपको बताऊंगा। तो देखो, ये जो सब्जेक्ट है अकाउंटेंसी, इसमें सबसे पहले एक वर्ड आता है लेखांकन। यानी लेखांकन होता क्या है, यानी कि लेखांकन में क्या चीज़ आती है। देखो, लेखांकन के अंतर्गत सबसे पहले अपने व्यवहारों को पुस्तकों में लिखते हैं, उसके बाद उसका वर्गीकरण करते हैं यानी खाता बही में खतौनी करते हैं, और उसके पश्चात क्या करते हो आप, उससे सारांश तैयार करते हो यानी कि फाइनल अकाउंट्स बनाते हो। और फाइनल अकाउंट बनाने के बाद उसे उनके उपयोग जो करते होते हैं, जो उसका यूज़ करते हैं, उन तक आप क्या करते हो, सेंड करते हो। ऐसा करके आपका लेखांकन कार्य पूरा होता है। नाम से थोड़ा लग रहा है, देखो लेख प्लस में अंकन, ये क्या हो गया, लेखांकन। अब लेखांकन होता क्या है कि लेखांकन क्या चीज़ है, लेख प्लस में अंकन, यानी कि उन व्यवहारों का लेखा जिन्हें आप अंकों में व्यक्त कर सकते हो, जिन्हें आप क्या कर सकते हो, अंकों में लिख सकते हो, वो लेखांकन कहलाता है। या आप ऐसे मान सकते हो कि लेखांकन में आप केवल उन्हीं व्यवहारों का लेखा कर सकते हो जिन्हें आप अंकों में या ऐसे मान लो मुद्रा के रूप में व्यक्त कर सकते हो। लेखांकन में केवल उन्हीं व्यवहारों का लेखा होता है जिसे आप मुद्रा के रूप में व्यक्त कर सकते हो। कहने का मीन, जैसे मान लो राम ने दस हजार रुपये का माल खरीदा, तो राम ने दस हजार का माल खरीदा, तो इसे आप लेखांकन में लिख सकते हो। क्यों लिख सकते हो? क्योंकि इसकी जो वैल्यू है जिसे आप मुद्रा में माप सकते हो वो कितने रुपए है, दस हजार रुपये है। यानी इसकी जो वैल्यू है जिसे आप मुद्रा के रूप में माप सकते हो वो कितनी है, दस हजार रुपये है। तो इसका मतलब आप लेखांकन में इस कार्य को लिख सकते हो। लेकिन ऐसा आ जाए कि किसी व्यापार में राम बहुत ईमानदार कर्मचारी है। अब किसी भी बिजनेस के लिए ईमानदार कर्मचारी होना एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है, बहुत महत्वपूर्ण बात है, लेकिन फिर भी आप इसे बुक्स में नहीं लिख सकते क्योंकि आप किसी की ईमानदारी को मुद्रा में नहीं लिख सकते, अमाउंट में नहीं लिख सकते, इसलिए इस ट्रांजैक्शन को आप बुक्स में नहीं लिखोगे। आप ऊपर वाले ट्रांजैक्शन को लिख सकते हो क्योंकि आप उसे मुद्रा में व्यक्त कर सकते हो, अमाउंट में माप सकते हो, लेकिन नीचे वाले को नहीं लिख सकते क्योंकि किसी की ईमानदारी को आप मुद्रा में व्यक्त नहीं कर सकते। चूंकि एक कर्मचारी का ईमानदार होना किसी व्यापार के लिए अति आवश्यक है, फिर भी आप उसे नहीं लिख सकते। अब देखो लेखांकन कार्य पूर्ण कैसे होता है। लेखांकन कार्य तीन स्टेप में पूरा किया जाता है। लेखांकन कार्य तीन स्टेप में पूरा किया जाएगा। तो देखो लेखा जिसे बोलते हैं अपने लेखांकन की अवस्थाएं। अब लेखांकन की तीन अवस्थाएं होती है। लेखांकन की तीन अवस्थाएं हैं। प्रारंभिक अवस्था अवस्था नंबर एक, नंबर दो वर्गीकरण, और नंबर तीन समरी या सारांश। लेखांकन की तीन अवस्थाएं होती हैं, प्रारंभिक अवस्था, वर्गीकरण और सारांश। जब ये तीनों अवस्थाएं पूरी हो जाती है तो अपने कहते हैं भी लेखांकन का कार्य पूरा हो गया है। तो अपने ये कहते हैं भी लेखांकन का कार्य पूरा हो गया है। अब प्रारंभिक अवस्था क्या है? जब कोई व्यापारी कोई व्यवहार करेगा, कोई भी मौद्रिक व्यवहार जिसे आप क्या है अमाउंट में व्यक्त कर सकते हो, वो मौद्रिक व्यवहार कर कहलाता है। जब भी आप कोई मौद्रिक व्यवहार करोगे, व्यापारी कोई मौद्रिक व्यवहार करेगा, तो जैसे ही वो व्यवहार करेगा वो ट्रांजैक्शन करेगा, और ट्रांजैक्शन करते ही जिस बुक में लिखेगा, जैसे ही वो ट्रांजैक्शन करेगा और ट्रांजैक्शन करते ही जिस बुक में लिखेगा उसे अपने क्या कहेंगे, प्रारंभिक अवस्था कहेंगे। और उस बुक को क्या कहते हैं, अपने जर्नल कहते हैं। उस बुक को क्या कहा जाता है, जर्नल कहा जाता है।
तो कोई भी व्यापारी जैसे ही कोई व्यवहार करेगा, मौद्रिक व्यवहार करेगा, और मौद्रिक व्यवहार करते ही जिस बुक में उसे लिखेगा वो जर्नल कहलाती है, जिसे प्रारंभिक अवस्था की पुस्तक बोलते हैं। जो बड़े व्यापारी होते हैं उनके लिए व्यवहार इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि वो एक जर्नल में अपने समस्त व्यवहारों को नहीं लिख सकते। वो एक जर्नल के अंदर अपने समस्त व्यवहारों को नहीं लिख सकते, इसलिए वो जर्नल को कई भागों में बांट लेते हैं। है वो जर्नल ही, लेकिन वो जर्नल के टुकड़े कर लेते हैं। प्रारंभिक अवस्था के अंदर जो छोटे व्यापारी होते हैं वो तो क्या करते हैं, जर्नल बनाते हैं, लेकिन जो बड़े व्यापारी होते हैं उनके व्यवहार इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि एक जर्नल में उन समस्त व्यवहारों को लिखना उनके लिए काफ़ी कठिन कार्य हो जाता है, इसलिए वो जर्नल को कई भागों में बांट लेते हैं। और प्रत्येक भाग क्या कहलाता है, एक सब्सिडरी बुक कहलाता है। क्या कहलाता है? सहायक पुस्तकें या सहायक पुस्तकें। ये जर्नल को ही सहायक पुस्तकें कहा गया है। बस फर्क इतना सा है कि इसमें क्या है कि व्यवहारों को उनकी बुक के अनुसार लिखा जाता है, ट्रांजैक्शन को उनकी बुक्स के अनुसार लिखा जाता है, जबकि जर्नल में समस्त व्यवहारों को एक साथ लिखा जाता है। जो बड़े व्यापारी होते हैं वो जर्नल को कई भागों में बांट लेते हैं, प्रत्येक भाग एक सहायक पुस्तक कहलाता है। अब कुल मिलाकर आठ सहायक पुस्तकें होती है अपनी, वो देखो कौन कौन सी है। नंबर एक परचेज बुक, नंबर दो सेल्स बुक, नंबर तीन परचेज रिटर्न बुक, नंबर चार सेल्स रिटर्न बुक, नंबर पाँच कैश बुक, नंबर छः बिल्स रिसीवेबल बुक और नंबर सात पे बिल्स पेबल बुक और नंबर आठ पे है जर्नल प्रॉपर।
ये आठ प्रकार की सहायक पुस्तकें यानी सब्सिडरी बुक होती है। Purchase book, sales book, purchase return book, sales return book, cash book, bills receivable book, bills payable book और जर्नल प्रॉपर। जो छोटे व्यापारी होते हैं वो प्रारंभिक अवस्था में केवल एक ही बुक रखते हैं और वो होती है जर्नल। वो समस्त व्यवहारों को जर्नल में लिखते हैं। लेकिन जो बड़े व्यापारी होते हैं उनके लिए एक पुस्तक में समस्त व्यवहारों का लिखना मुश्किल हो जाता है, इसलिए वो उसे कई भागों में बांट लेते हैं और प्रत्येक भाग एक सहायक पुस्तक कहलाता है। जब अपनी प्रारंभिक अवस्था पूर्ण हो जाती है, प्रारंभिक अवस्था पूर्ण होने के बाद हम क्या करते हैं, उसका वर्गीकरण करते हैं, क्लासिफिकेशन करते हैं, जिसमें अपने एक पुस्तक रखते हैं। खा तो इसमें कार्य अपना होता है खाता बही में खतौनी करना, यानी कि जो अपने विभिन्न प्रकार के खाते होते हैं उन्हें अपने क्या करते हैं, अपने अपने व्यवहारों के अनुसार बांटकर और उस खाता बही में इसका वर्गीकरण करके उसकी पोस्टिंग करते हैं वहाँ पे, और उसके लिए एक बुक रखी जाती है। जिस बुक में समस्त खाते खोले जाते हैं वो क्या कहलाती है, अपनी खाता बही, जिसे इंग्लिश में लेजर बोला जाता है। और अपने लेजर में लिखना क्या कहलाता है, पोस्टिंग करना कहलाता है। तो वर्गीकरण या खाता बही में खतौनी। जब अपना दूसरा कार्य भी पूर्ण हो जाता है, तो दूसरा कार्य जब पूर्ण हो जाता है तो अंत में अपने अंतिम खाते तैयार करते हैं। अब अंतिम खाते या जिसे बोला जाता है फाइनल अकाउंट, अंतिम खाते या फाइनल अकाउंट। अब फाइनल अकाउंट के अंदर तीन प्रकार के वित्तीय विवरण होते हैं, जिसमें एक को दो को तो अपने आय विवरण बोलते हैं और तीसरा जो होता है उसे स्थिति विवरण बोला जाता है। तो अंतिम खाते में आपको तीन वित्तीय विवरण तैयार करने हैं। एक तो ट्रेडिंग अकाउंट, एक होता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और एक होती है बैलेंस शीट। ट्रेडिंग अकाउंट व्यापार खाता, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट लाभ हानि खाता और बैलेंस शीट चिट्ठा। ये तीन प्रकार के फाइनल अकाउंट में वित्तीय विवरण तैयार किए जाते हैं। ट्रेडिंग अकाउंट जिसे हिंदी में व्यापार खाता बोलते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जिसे लाभ हानि खाता बोला जाता है, और बैलेंस शीट जिसे चिट्ठा बोलते हैं। जब ये तीनों अवस्थाएं पूर्ण हो जाती है तो अपने लास्ट में जाके लाभ हानि ज्ञात हो जाता है, वित्तीय स्थिति ज्ञात हो जाती है, तो अपने क्या कहते हैं कि अपना जो लेखांकन का कार्य था वो पूरा हो गया। तो लेखांकन कार्य तीन अवस्थाओं में पूरा किया जाता है। प्रारंभिक अवस्था में क्या बनाई जाती है? जर्नल बनाई जाती है। प्रारंभिक अवस्था में जर्नल बना के जो बड़े व्यापारी होते हैं वो क्या करते हैं, जर्नल को कई भागों में बांट लेते हैं। जो बड़े व्यापारी हैं वो क्या करते हैं, जर्नल को कई भागों में बांट लेते हैं और प्रत्येक भाग क्या कहलाती है, एक सब्सिडरी बुक यानी सहायक पुस्तक कहलाती है। और कुल आठ प्रकार की सहायक पुस्तक है। पहली परचेज बुक जिसे हिंदी में बोला जाता है क्रय बही, सेल्स बुक विक्रय बही, परचेज रिटर्न बुक क्रय वापसी बही, सेल्स रिटर्न बुक विक्रय वापसी बही, कैश बुक रोकड़ बही, बिल्स रिसीवेबल बुक प्राप्य बिल बही, बिल्स पेबल बुक देय बिल बही, और लास्ट में है जर्नल प्रॉपर यानी मुख्य जर्नल। ये आठ भाग हो जाते हैं इसके। तो जर्नल के आठ भाग हैं ये ये तो जर्नल बनेगी या फिर ये आठ भाग बनेंगे। तो अगर ये बनाते हैं तो इन्हें कहेंगे सब्सिडरी बुक, अन्यथा वो जर्नल है। जब अपनी जर्नल बन जाती है या सब्सिडरी बुक बन जाती है तो उनकी आगे क्या की जाती है, पोस्टिंग की जाती है, खतौनी की जाती है। और खतौनी के लिए विभिन्न प्रकार के खाते खोले जाते हैं और समस्त खाते जिस बुक में खुलते हैं उसे क्या कहते हैं, अपने खाता बही कहते हैं। तो खाता बही में जब खाते खोलकर उसमें पोस्टिंग का कार्य किया जाता है जिसे खतौनी कहा जाता है हिंदी में, तो इसमें विभिन्न प्रकार के खाते खोले जाते हैं। जब अपना वर्गीकरण का कार्य पूरा हो जाता है तो अंतिम कार्य रहते हैं अंतिम खाते बनाना। अब अंतिम खाते बनाना, जिसमें तीन अंतिम खातों में तीन प्रकार के वित्तीय विवरण तैयार किए जाते हैं। ट्रेडिंग अकाउंट यानी व्यापार खाता, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट यानी लाभ हानि खाता, और बैलेंस शीट यानी कि चिट्ठा। अब ये तीन मेन कार्य है इसके, लेकिन व्यापारी अपने कार्य को थोड़ा सा सरल करने के लिए कि जब वो खाता बही में खतौनी कर लेते हैं और अंतिम खाते तैयार करते हैं, तो खाता बही में खतौनी और अंतिम खाते तैयार करने, जब सीधा खाता बही से खतौनी से अंतिम खाते तैयार किए जाए तो कार्य थोड़ा सा हार्ड होता है। इसलिए अपने कार्य को थोड़ा सा इजी करने के लिए वो इसके बीच में एक कार्य और करते हैं, वो तलपट बनाते हैं। यानी इनके बीच में वो कार्य किया जाता है जो अंतिम खातों का भाग नहीं है, लेकिन फिर भी व्यापारी अपनी सुविधा के लिए उसे तैयार किया करता है, जिसे क्या कहते हैं अपने तलपट, या इंग्लिश में जिसे बोला जाता है ट्रायल बैलेंस। ध्यान रखना, अंतिम खाते में पहले प्रारंभिक अवस्था जर्नल आएगी, वर्गीकरण आएगा और सारांश आएगा, लेकिन तलपट बनाना किसी व्यापारी के लिए आवश्यक नहीं है, न वो अंतिम खातों का भाग है, लेकिन फिर भी व्यापारी क्या करता है, अपनी सुविधा के लिए, यानी सारांश में सुविधा लाने के लिए या अंतिम खातों को सरल बनाने के लिए वो बीच में ट्रायल बैलेंस या तलपट तैयार करता है। जब ये सारी अवस्थाएं पूरी हो जाती है, तीनों अवस्थाएं पूरी हो जाती है, तो अपना लेखांकन का कार्य भी पूर्ण हो जाता है। अब प्रारंभिक अवस्था में देखो जर्नल बनाते हैं अपने, कोई भी व्यवहार करेंगे जिसे आप क्या कर सकते हो, मुद्रा में व्यक्त करते हो, तो उसे सबसे पहले किस में लिखा जाएगा, जर्नल में ही लिखा जाएगा। लेकिन अगर व्यापारी जर्नल न बनाकर सहायक भैया बनाता है, अगर व्यापारी जर्नल न बनाकर क्या करता है, सहायक भैया बनाता है, तो वो क्रय बही बनाएगा। अब ये दिक्कत रहती है कि क्रय बही में किसका लेखा करें, तो क्रय बही में जो लेखा होता है वो किसका लेखा होता है, उधार माल का क्रय। यानी जब माल उधार खरीदा जाता है तो उसका लेखा जिस बही में किया जाता है उसे परचेज बुक कहा जाता है। विक्रय बही में उधार माल का विक्रय, क्रय वापसी वही खरीदे गए माल की वापसी, जो माल हमने उधार खरीदा उसकी जब वापसी की तो वो आएगा क्रय वापसी में।
विक्रय वापसी बही बेचे गए माल की वापसी। फिर रोकड़ बही। रोकड़ बही में उन सब व्यवहारों का लेखा होता है जो हम नगद में करते हैं, यानी कहना मतलब उसमें या तो बिजनेस में क्या है रुपए आने चाहिए या फिर बिजनेस से रुपए जाने चाहिए। जब अपने क्या करते हैं नगद व्यवहारों का कर, कोई भी व्यवहार करते हैं तो उसका लेखा रोकड़ बही में करते हैं। नगद व्यवहारों का लेखांकन। प्राप्य बिल बही में प्राप्य बिलों का लेखा। अब प्राप्य बिल क्या होते हैं इसके बारे में आपको आगे बताएंगे विस्तार से। देय बिल बही में देय बिलों का लेखा और मुख्य जर्नल में शेष व्यवहारों का लेखा। इस तरह से आप विभिन्न प्रकार की जो सब्सिडरी बुक है उन्हें विभिन्न प्रकार का लेखा करेंगे। पहली कौन सी है? परचेज बुक यानी क्रय बही। क्रय बही में जब माल आप उधार खरीदोगे तो उसका लेखा जिस पुस्तक में करोगे उसे क्या कहते हैं? अपने क्रय बही। उधार माल का विक्रय यानी जिस पुस्तक में आप माल मान लो माल उधार बेचा और जिस पुस्तक में लेखा करोगे वो आपकी सेल्स बुक यानी विक्रय बही कहलाएगी। अगर मान लो माल हमने उधार खरीदा और उसको किसी कारण से वापस कर दिया तो जिस बुक में लेखा करेंगे उसे क्रय वापसी बही कहेंगे। माल हमने बेचा और हमारे पास वापस आ गया वो किसी कारण से, तो उसे क्या करोगे, जब जिस पुस्तक में लिखोगे उसे विक्रय वापसी बही कहोगे। रोकड़ बही में केवल किन व्यवहारों का लेखा होता है जिसमें नगद में लेन देन होता है, या तो व्यापार में नगद राशि आती है या फिर व्यापार से नगद राशि जाती है। प्राप्य बिल और देय बिल। प्राप्य बिल बही में प्राप्य बिलों का लेखा होगा, देय बिल बही में देय बिलों का। अब ये क्या होता है इसके बारे में अलग से आपके सामने चैप्टर आएंगे, उसमें आपको विस्तार से बताएंगे। अब देखो ऐसे कोई व्यवहार जिसका लेखा इन सातों बहियों में नहीं हुआ, जो बच गया उसे अपने मुख्य जनरल में लिखेंगे। तो प्रारंभिक अवस्था पूरी हो जाएगी, फिर खाते खोलेंगे, फिर अंतिम खाते तैयार करेंगे। जब ये तीनों अवस्थाएं पूर्ण हो जाएगी तो आपका लेखांकन का कार्य भी पूर्ण हो जाएगा। जब ये तीनों अवस्थाएं पूरी हो जाती है, प्रारंभिक अवस्था, वर्गीकरण और सारांश, तो आपका लेखांकन का कार्य है वो पूर्ण हो जाता है।